हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब तीक होंगे फ्रेंड्स आज मा आपको बताने वाली हूं गलीसरीन में अगर आप इसे मिलागे लगाते हैं तो इससे आपके चैरे पे जितने भी जुरियों की प्रोबलम है या फिर जाया है आपके चैरे पे बहुत यृत जिकिलीशन जाणाई डिया गलो आने वाला है है तो चले देखते हैं इस रेंड्स की स्टेसरी नाहевой कंसी लेना इससे यह हैं अंडर का्म करता उत्रह पर आपके धग 5000 की यह तो यहां चैरे själ मेतर की help से grad किया है और जेल निकाल लिया है थाप जनी बी हमुद हे जेल भी निकाल सकते हैं उसके बाद मई आपर ले निए हूँ काwhy चैरी की रहे हुआं तो अढ़ा चमस लें के बाद मैं आपर ले रहे हूँ ₤ ले हम एक विलिकर चैर लीए हूँ ₹ विटामिन E का लेना है अगर यह नहीं तो आप इसकी जगे बादाम का तेल ले सकते हैं अच्छे सी सबको मिक्स करना है मिक्स करना है एक सी दो मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये जेल बन जाता है और ये आपके चैरे के लिए बहुत ज़ादा फाइदे मंद है आपके चैरे पे जितनी भी जुरियों की प्रॉबलम है वो ठीक होने लगेगी दाग धब प्लोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाए तो चली फटा फट से इसे लगा लेते हैं इसे आपको कम से कम हपते में चार वार लगाना है अगर अच्छा रिजड चाही तो आप रोज भी लगा सकते हैं तो फ्रेंट्स आपको क्या करना है अच्छे से पहले चैरे को स अच्छे से मसाज करें 2-3 मिनट अच्छे से मसाज करें उसके बाद इसे ऐसे ही लगा रहने दे 15 मिनट के बाद अपने चैरे को दो लेना है अगर आप चाते हैं चैरे की दाग धबे या फिर जुरियां जाई या ठीक हो जाए तो आपको इसे रोज लगाना है नहीं तो आ आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राइ नहीं होगी इसे लगाने के बाद तो आज का वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल पे नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई